Hello guys, welcome to our channel Learn Homoeopathy. आज हम स्टार्ट करेंगे नया चैप्टर के बारे में Organon का, जिसका नेम है diet and regimen for chronic disease and acute disease. तो diet and regimen topic क्या है? मतलब दवाई लेने के बाद भी क्या क्या मेडिसिन खाने के बाद क्या क्या डाइट करना चाहिए और रेजिमेन मतलब क्या क्या लाइफस्टाइल होना चाहिए एक पेशेंट के लिए, एक चैप्टर का मेन मोटो है, ठीक है। तो proper hygienic and dietetic measure must be taken before administration. तो diet and regimen मतलब क्या? Proper hygienic and dietetic measurement आप before taken before administration. During treatment everything must be removed having medicinal value. Chronic disease we have to be more careful to diet. तो जो क्रॉनिक डिजीज का जो टाइम ऑफ ड्यूरेशन बहुत ज़्यादा है, इसलिए क्रॉनिक डिजीज में मेनली diet and regimen का मेन वैल्यू है, ठीक है। इसके बाद क्या क्या नहीं खाने चाहिए, तो क्या क्या फूड क्रॉनिक डिजीज के टाइम में नहीं ले सकते। Coffee, tea, fine Chinese and other herbal tea, beer, liquor, all kind of punch, spice, chocolate, perfumes, strong scented flowers. तो क्या क्या? कॉफ़ी, टी, कोई भी herbal tea, beer, liquor, even kite punch, spiced chocolate, एक ये सब चीज़ हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Excess in food in use of sugar and salt, ऐसे फूड जिसमें बहुत ज़्यादा शुगर एंड सॉल्ट का कॉम्पोजिशन है। Heated rooms, woollen clothing around the skin. Regimen के अंदर क्या क्या है, हम हीटेड रूम्स के अंदर वुलन क्लोथिंग नहीं यूज़ कर सकते। Sedentary life, taking long sleeps in recumbent posture in bed, sitting up long at night. तो सीडेंटरी लाइफ मतलब ऐसे पर्सन जो हर टाइम सो रहा है, ठीक है, बेड में सो रहा है, इवन जो नाइट में सोने जा रहा है लेट के करके, ठीक है। Uncleanliness, unnatural debauchery, reading obscene books. Uncleanliness और रीडिंग ऑब्सेन बुक्स, जो बुक्स हमारा हेल्थ के लिए और कोई भी मेंटल इफेक्ट बढ़ सकता है, ऐसे बुक्स नहीं पढ़ना चाहिए। इम्परफेक्ट और सप्रेस्ड इंटरकोर्स, ये नहीं करना चाहिए। Subject of anger, grief and vexations, over exertion of the mind after meal, dwelling in marshy districts. तो removal of above mentioned obstacles to recovery. तो क्रॉनिक डिजीज के बाद diet and regimen के अंदर ये सब चीज़ नहीं होना चाहिए फॉर रिकवरी, ठीक है। क्या क्या चीज़ देना चाहिए? Supplying where necessary the reverse, जहाँ पर कोई भी फूड देना चाहिए तहाँ पर उसमें इसका रिवर्स हो सकता है। Innocent moral and recreations ठीक है, रिक्रिएशनल रिक्रिएशंस। कोई भी पर्सन मेंटली अपसेट है तो उसको मोरल एक सपोर्ट देना ज़रूरी है। Acute exercise in open weather daily walk, तो एक्यूट एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्रॉनिक कोई भी डिजीज़ के लिए। एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। Suitable nutritions unmedicinal food substance. Medicine देते वक्त ऐसे फूड नहीं खाना चाहिए जिसमें कोई भी मेडिसिनल वैल्यू है, ठीक है। तो फूड सब्सटेंस ऐसे होना चाहिए जिसका कोई मेडिसिनल वैल्यू नहीं होगा, unmedicinal food. Acute cases, instinctive desire the body in relation to food and drink should be satisfied. तो एक्यूट केसेस के अंदर क्या होना चाहिए? क्रॉनिक डिजीज ओवर हो गया। एक्यूट केसेस के अंदर क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए? इंस्टिंक्टिव डिजायर ऑफ बॉडी, तो एक्यूट डिजीज का टाइम ऑफ ड्यूरेशन बहुत ज़्यादा नहीं होता है, तो इसलिए जो वही एक्यूट केस के लिए जो बॉडी और माइंड जो करना चाहता है वही करना ज़रूरी होता है। In relation to food and drink should be satisfied, जो फूड और ड्रिंक उसको सेटिस्फाई कर सकता है वो फूड देना ज़रूरी है। Temperature of the room control करना चाहिए। All over exertions of the mind exciting emotions should be avoided. कोई भी ऐसी चीज़ जो ओवर एक्सर्शंस कर रहा है माइंड के ऊपर और एक्साइटिंग इमोशंस है वो अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। क्या क्या फूड परमिटेड है एक्यूट केसेस के बारे में? Meat, beef, mutton, raw hams, chicken, ground, pigeon, plainly cooked, not spoiled और अनसीजन्ड विथ मेडिसिनल सब्सटेंस। ऐसे फूड जो सब चीज़ हो सकता है बट कोई भी मेडिसिनल सब्सटेंस जो फूड के अंदर मेडिसिनल सब्सटेंस है वो फूड नहीं दे सकते हैं हम। Fish moderation only at noon. Animal food, butter of soft boiled egg, milk, butter milk, fresh cheese, unseasoned. Vegetable, potatoes, क्या क्या वेजिटेबल दे सकते हैं हम? Vegetable, potatoes, groundnuts, beets, cauliflower, prepared vegetables, sauerkraut, beans, rice, maize, wheat, oats, barley, salads which are cooked. Fruits दे सकते हैं, राइप, स्वीट, कुक्ड और uncooked, beverages, pure water and milk, butter milk. Small beer, unspiced hot beer, decoction, dried fruit, gruel of oats, barley और राइस, मिल्क और almonds. 5 parts of water with 1 part of wine. Wine भी खा सकते हैं हम, बट 5 पार्ट ऑफ वाटर के साथ 1 part of wine. Vinegar must be avoid. क्या अवॉइड करना चाहिए? विनीगर और मेडिसिनल वेजिटेबल्स एंड विनीगर, ये सब कुछ अवॉइड करना चाहिए। Instead of coffee, roasted wheat, rye, barley.
Cleaning agent में टॉयलेट आर्टिकल्स यूज़ करना चाहिए, क्लीनिंग टीथ क्लीन करना चाहिए। Frequent washing room instead of fumigations. For bath clear water, unperfumed soap. Clothing and mode of life comfortable according to climatic conditions. तो क्लाइमेट के वजह, क्लाइमेट के अकॉर्डिंग आपको कंफर्टेबल रहना चाहिए। मॉडरेट एक्सरसाइज करना होगा। एक्यूट केस और क्रॉनिक केस जो भी होगा मॉडरेट एक्सरसाइज ऑफकोर्स करना होगा। Retain accustomed mode of living, eat, drink, sleep according to desire. जितना स्लीपिंग हेल्थ के लिए ज़रूरी है उतना स्लीपिंग होना चाहिए। फॉरबिडन फूड क्या क्या नहीं खाना चाहिए? Meat, even young soft boiled veal, fat pork, meat of duck और गीज, डार्क और गीज का मीट नहीं खाना चाहिए। फैट पोर्क, फैटी पोर्क नहीं खाना चाहिए। Fish is safest to avoid. Fish जितना हो सके अवॉइड करना जरूरी है। Specially salmon, cod fish, turtles, animal food, hard boiled eggs, things baked from egg, raw cream, old stinging और हाईली सीजन चीज़, हनी, ये सब चीज़ अवॉइड करना चाहिए। वेजिटेबल के अंदर क्या क्या होता है अवॉइड करना चाहिए? All fruits and salad not cooked, जो कुकिंग नहीं है, जो फ्रूट्स एंड सैलड्स कुक्ड नहीं है वो सब कुछ। All bread not well fermented और स्टिकी और बैडली रोस्टेड, ऐसे ब्रेड जो बहुत ज़्यादा फर्मेंटेड नहीं हुआ है और स्टिकी टाइप का होगा और जो बहुत ज़्यादा रोस्टेड हो गया वो ब्रेड यूज़ नहीं करना चाहिए। All cakes, cookies, specially very richly prepared injurious vegetables जैसे chestnuts, beets, corn, salads, horse radish, ये सब कुछ यूज़ नहीं करना चाहिए। ऑल स्पाइसेस जैसे सिनामन, सैफरॉन, जितना जो स्पाइसेस फूड है वो यूज़ नहीं करना चाहिए। All food sauces, cakes, fruits, unripe fruits, ऐसे फ्रूट्स जो राइप नहीं हुआ अभी तक, and acid foods do not agree with. Currants, strawberries, medlars, apples, pears, cherries, lemons, ये सब कुछ यूज़ नहीं करना चाहिए। इसके मेडिसिन के ऊपर, दवाई के ऊपर इफेक्ट पड़ सकता है क्योंकि इसका एक मेडिसिनल वैल्यू होता है। Cucumber, raw cranberries, hotel berries, horse almonds, olives. Beverages can coffee, Chinese tea, decoctions prepared from Chamomilla millefolium. Strong drink, wine, brandy, rum, liquors, तो स्ट्रॉन्ग ड्रिंक अवॉइड करना जरूरी है। All veg acids, lemon, wood, all kind of vinegar, herb vinegar, vinegar use नहीं करना चाहिए। ठीक है, thank you. Please like and subscribe our channel and keep supporting.